हाई व्रीवान वन सकीन वेलकम बैक टो में चैनल सो आज फिर मैंने इस क्रैप से कुछ बनाऊंगी तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने दू फैब्रिक्स लिया है जो कि कॉफी हैवी है लाइनिंग के लिए बैस्ट है उसके बाद टॉप एंड बॉटम का पोश्चन मैंने लिय है यह केस्मेंट का फैब्रिक है अपने आप में भी काफी हवी होता है छोटी छोटी पीसिस मैंने लिए इनके उपर चोटी सी डेटीलिंग पैच वर्क के लिए तो सबसे पहले हम टॉप को रेडी करेंगे जिसके लिए मैंने आपे जो चोटी फैब्रिक से उनको मैंने जाकि जब मैं स्टेच करूं तो मेरी लिए इसी हो जाए तो एक ट्रेंगुलर शेप में इक स्क्वाइर शेप में विलकुल आपके चाहिए सब जैसा चाहिए वैसे पैच वर्क में इसको टैच कर सकते हैं अब यहां पर डारेक्ली स्टेच कर रही हैं आप चाहिए तो जाए लाइनिंग रखेंगे फिर फ्रंट और बैक को जैसे आपको दिख रहे हैं बल्कुल उस तरीके से प्लीज करना है उसके बाद इसको तीनों साइट से स्टिच करेंगे ताकि जो फोर्ट साइड है वहां से हम इसको टर्न कर सकें और हमारा जो सीधा पोशन है वो भार कोई भी उपर डिजाइन दे सकते हैं कोई भी बैच वर्क शूटी पीसे जो बच जाते हैं सब सब अच्छा लगता है जब हम कोई चीज तरीके से क्रियेट करते हैं तो अब यहां पर जो हमारा नॉमल हैंड स्टेच है उसको मैं यहां पर करूंगे आप चाहें तो यह पा सब्सक्राइब करते हैं ताकि बैक में यह जो थ्रेट है वो ना दे कि सिर्फ टॉप टॉप और मिडल को टैच कर दे इस अरीके से मैंने स्क्राप्स का यूज करते हुए बहुती पॉफेक्ट साइज पे मैंने पॉर्ट होल्डर रेडी कर लिया है आप चाहें तो कोई पी डिसैंर डाल सकते हैं चितनी पे छोटे फैप्रिक से उन सब का यूज कर सकते हैं Import nos DIY के लिए मैंने यहां पे दो कलर्स में फैबरिक ली है एक जाएन जाएन प्रिंटेद अब ञंपर इस DIY के लिए आपको चोटे चोटा स्कोयरपीस होना जाये बट आप बहुत इजी लिए इसको बना सकते हैं बहुत cute भी लगते हैं melody purpose भी है तो यहाँ पर simply मैने piece cut कर लिया fabric के साथ मैने यहाँ पर embroidery thread लिया आप चाहे कोई भी thread ले सकते हैं बट यहाँ पर हम इसको एक side चे नोट बाण दें के ताकि यह निकले नहीं जहां में attach करना है अब आप यहां पे देखिए इसको हमें fold कैसे करना है और किस तरीके से hold करना है तो simply आप इस तरीके से थोड़ा समोसा shape में इसको कर सकते हैं बड़ एक्जेक्ट समोसा आपको नहीं करना है इस तरीके से thread रखना है और node side अंदर के तरफ इस तरीके से hold करते हुए हाथ से हमको इस सबको attach करके कली जैसा बनाना है सथाना यह बहुत easy और आप इसको थोड़े और बड़े shape में बनाते हुए बहुत सारी चीजे बना सकते हैं जैसे कि curtain holders बना सकते हैं चोट चोट साइस में आप अपने hair accessories बना सकते हैं आप इनको ऐजा key chain में और बहुत सारे तरीकों से यूज़ कर सकते हैं बट मैंने इसको बनाए अपने back के लिए और कुछ time के बाद इसको curtain में भी बनाऊंगी ज़के लिए बस इतना ही I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी तो चलिए मिलते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बलाइ